neet मामले को लेकर कांग्रेस 21 जून को देशव्यापी आंदोलन करेगी। कांग्रेस ने एक्स पर कहा कि देश के भविष्य को सुरक्षित करने की लड़ाई हम सबकी लड़ाई है, हर कीमत पर छात्रों को न्याय दिलाकर रहेंगे। चौवनवें जन्मदिन पर कांग्रेस नेता rahul gandhi का बड़ा दावा, एनडीए के कुछ दल हमारे संपर्क में, छोटी सी गड़बड़ी गिरा सकती है सरकार। सीएम kejriwl की न्यायिक हिरासत 3 जुलाई तक बढ़ी, पहले 19 जून को खत्म हो रही थी हिरासत। दिल्ली सीएम के वकील ने कहा कि ईडी के पास कस्टडी बढ़ाने का कोई आधार नहीं। अयोध्या राम मंदिर में गोली लगने से जवान की मौत, माथे पर लगी गोली, राम मंदिर परिसर की सुरक्षा में तैनात था जवान। भाई बोला कि मामले की जांच हो, लोग बोले मंदिर बनवा दिया लेकिन सुरक्षा करवाना मुश्किल है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ajay rai का modi को चैलेंज, बोले प्रधानमंत्री इस्तीफा देकर फिर से लड़े वाराणसी से चुनाव, अगर वो जीत गए तो मैं छोड़ दूंगा राजनीति। दिल्ली के मंत्री आतिशी का पीएम modi को पत्र, कहा कि दिल्ली वालों का कष्ट मैं सहन नहीं कर सकती, अब अगर 21 जून तक दिल्ली के हक का पानी नहीं मिला तो मैं अनिश्चितकालीन अनशन पर बैठूंगी। दार्जिलिंग ट्रेन दुर्घटना को लेकर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने उठाए सवाल, पूछा रेलवे में करीब 3 लाख पद खाली क्यों हैं, उनको पिछले 10 सालों में क्यों नहीं भरा गया। बालासोर घटना के बाद कवच सुरक्षा का एक भी किलोमीटर क्यों नहीं जोड़ा गया। महाराष्ट्र चुनाव में एमवीए जारी कर सकता है संयुक्त घोषणा पत्र, राज्य विधानसभा चुनाव के लिए घोषणा पत्र में किसानों के मुद्दे को दी जाएगी प्राथमिकता। यूपी में बोली लगाकर हो रही है दलितों की हत्या, yogi सरकार पर चंद्रशेखर का बड़ा हमला, बोले uttar pradesh में गुंडों को खुली छूट दे रखी है। पश्चिम बंगाल में हुए कंचनजंगा ट्रेन हादसे के बाद रेलवे ने लिया बड़ा फैसला, 18,799 रेल ड्राइवरों की होगी भर्ती। तो दोस्तों ये हैं आज की तमाम बड़ी खबरें। इसी तरीके की और खबरें देखने के लिए आप ulta chasma uc को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।